हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। आज की इस वीडियो से मैं आप लोगों के लिए ctet 2022 की तैयारी शुरू कर रही हूँ और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बाल विकास का जो पहला चैप्टर है, चाइल्ड डेवलपमेंट का पहला चैप्टर Growth and Development, इस टॉपिक को मैं कवर करूंगी और साथ ही साथ इस वीडियो के एंड में हम इस टॉपिक के क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। ये जो वीडियो है ये पेपर वन, पेपर टू दोनों के लिए महत्वपूर्ण है। देखिए पेपर वन में भी हमसे बाल विकास पूछा जाता है, पेपर टू में भी बाल विकास पूछा जाता है। तो देखिए अगर आप पेपर वन या फिर पेपर टू या दोनों पेपर दे रहे हैं तो इस वीडियो को आप स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करें और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको ctet के हैंड रिटन नोट्स चाहिए जो मेरे द्वारा लिखे गए हैं, जिसके अंदर आपका जो कंप्लीट सिलेबस है वो कवर हो जाएगा और जो नए टॉपिक हैं जैसे कि आप देख लीजिए एनईपी हो गया, इसके अलावा ईवीएस के अंदर हम लोगों से ओजोन लेयर से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया, ग्रीन हाउस इफेक्ट से क्वेश्चन पूछा गया, ये सभी टॉपिक को मैंने इन नोट्स में कवर कर रखा है। अब देखिए अगर आपको नोट्स चाहिए तो आपके स्क्रीन में ये नंबर आपको दिख रहा होगा, आप इस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं ctet नोट्स, और इस नंबर पे कॉल मत कीजिएगा, इस नंबर पे डायरेक्ट व्हाट्सअप कीजिएगा, आपको यहाँ पे रिप्लाई आ जाएगा। अब देखिए आज के इस वीडियो में जो मैं टॉपिक आपके साथ कवर करने वाली हूँ, जैसे कि मैंने कहा Growth and Development यानी कि वृद्धि एंड विकास, इस टॉपिक को शुरू करते हैं। और जैसे कि हमें पता है कि जो सीडीपी यानी कि बाल विकास है ये हमसे हमारे पेपर में तीस अंकों का पूछा जाता है। अब देखिए कुछ ऐसे टॉपिक हैं जिनका अगर आपको बेस यहाँ पे क्लियर है तो आप क्वेश्चन आसानी से कर पाएंगे। चलिए जरा सबसे पहले हम ग्रोथ से शुरू करते हैं और ग्रोथ के बारे में समझते हैं कि इससे कौन से महत्वपूर्ण बिंदु हैं जो हमें हमारे पेपर के लिए याद रखना है। अब चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे ग्रोथ के बारे में यानी कि वृद्धि के बारे में समझते हैं। और देखिए आपको पेपर के लिए सिर्फ ये टॉपिक तैयार नहीं करना, इस टॉपिक से इंपॉर्टेंट क्या-क्या पॉइंट है आपको पता होना चाहिए, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन आपको कम ही देखने को मिलेंगे। अब देखिए अगर मैं ग्रोथ के बारे में बात करूं और हम इन जनरल यहाँ पे टॉक करें कि ग्रोथ क्या होता है यानी कि वृद्धि क्या होती है, तो आप कहेंगे कि कुछ ऐसे परिवर्तन जो हम देख के बता सकते हैं। जैसे कि अगर एक पेड़ है छोटा सा, तो सीधा वो पेड़ नहीं बना होगा, वो एक पौधे से शुरुआत हुई होगी। अब देखिए एक छोटा सा अगर बेबी प्लांट है तो उसको बढ़ते हुए क्या-क्या चीज़ें चेंज आई होगी, वो सभी जो परिवर्तन है वो सभी चेंजेस हम देख के बता पा रहे हैं। यानी कि एक छोटा सा जो पेड़ पौधा हुआ करता था वो बड़े होते होते उसमें नई नई ब्रांचेस आ गई, नई नई शाखाएं आ गई और साथ ही साथ उसकी जो हाइट है उसमें परिवर्तन आया। उसका जो पहले स्टेम जो आपकी थी वो पतली सी थी, अब वो काफ़ी चौड़ी हो गई है। तो देखिए ये सारे परिवर्तन जो है हम देख के बता सकते हैं। तो देखिए ग्रोथ एक ऐसा चेंज होता है यानी कि समय के साथ हम देख के उसे बता सकते हैं, जिसे हम मात्रात्मक परिवर्तन के नाम से जानते हैं, यानी कि इसे हम क्वांटिटेटिव चेंज बोलते हैं। हम इसे सेंटीमीटर में माप सकते हैं कि जो पहले जो पौधा था वो इतने सेंटीमीटर का था, अब ये इतने इतने का हो गया है। अब देखिए अगर मैं यहाँ पे ग्रोथ के बारे में बात करूं तो हमारे शरीर की संरचना या फिर आकार में जब बढ़ना जो चीज़ शुरू हो जाए, यानी कि हमारे शरीर की अगर मैं बात करूं तो देखिए हमारे शरीर के साथ साथ ये पौधों में भी ये चीज़ लागू होती है।
इसके संरचना यानी कि अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें या फिर हम इसके आकार यानी कि शेप की बात करें तो देखिए आकार यहाँ पे शेप के लिए है और संरचना यहाँ पे स्ट्रक्चर के लिए है। अगर हमारे बॉडी के स्ट्रक्चर में, संरचना में, आकार में अगर परिवर्तन आए, ये बढ़ना शुरू हो, तो इसके लिए हम क्या प्रयोग करते हैं? इसके लिए हम ग्रोथ शब्द का प्रयोग करते हैं। अगर हम इसे आसान भाषा में देखें तो देखिए ग्रोथ क्या है, अगर हमारी वेट में परिवर्तन आए, अगर हमारे वेट जो है बढ़े, साथ ही साथ हमारी हाइट में परिवर्तन आए, साथ ही साथ हमारे बॉडी प्रोपोर्शन में जो चेंजेस आते हैं वो चेंजेस आए, तो उन चेंजेस के लिए हम क्या बोलते हैं? उन चेंजेस के लिए हम ग्रोथ शब्द का प्रयोग करते हैं। अब देखिए इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है जो हमें पता होने ही होने चाहिए। जैसे कि अभी मैंने शुरुआत में आपके साथ डिस्कस किया, जो ग्रोथ है वो कैसा है, मात्रात्मक है, इसे हम मेज़र कर सकते हैं, ये मेजरेबल होता है। इसके अलावा देखिए ग्रोथ जो होता है ये हमें बाहर से दिखाई पड़ता है, तो ये बाह्य स्वरूप है इसका, एक्सटर्नल तरीके से आप देख के इसे बता सकते हो। साथ ही साथ अगर हम देखें तो हमारे बॉडी के अंदर, हमारे शरीर के अंदर अगर हम ग्रोथ की बात करें तो सबसे छोटी जो इकाई होती है हमारे शरीर में उसे हम सेल बोलते हैं। अब देखिए सेल से यहाँ पे टिश्यू बनते हैं, टिश्यू से ऑर्गन बनते हैं, तो देखिए ग्रोथ किसका होता है, सेल्स का होता है, जिससे धीरे धीरे हमारी पूरी बॉडी में परिवर्तन देखने को मिलता है। साथ ही साथ एक समय के बाद देखिए ये पॉइंट जब आप नोट करेंगे तो अच्छे से नोट करिएगा, ग्रोथ जो है वो एक समय बाद रुक जाता है। ऐसा नहीं कि हमारी हाइट बढ़ते ही चले जाते हैं और रुकती नहीं है। देखिए अगर हम पेड़ की भी बात करें, ट्री की बात करें, तो भी एक पर्टिकुलर हाइट के बाद वो चीज़ रुक जाती है। तो ग्रोथ क्या है? ग्रोथ हमारे स्ट्रक्चर में, शेप में, यानी कि हमारी संरचना में, हमारे आकार में जो परिवर्तन आता है उसको हम ग्रोथ बोलते हैं। साथ ही साथ ये एक तरीके से हमारी हाइट, वेट, बॉडी प्रोपोर्शन में जो चेंज है वो है। ये क्या है? ये मात्रात्मक है और एक समय बाद रुक जाती है। अभी देखिए हमने ग्रोथ के पॉइंट देखे, अब हम डेवलपमेंट यानी कि विकास के जरा पॉइंट देखते हैं कि डेवलपमेंट में क्या चीज़ें होती हैं और साथ ही साथ इन दोनों में क्या फ़र्क है। और देखिए जैसे कि अगर आप इसके हैंड रिटन नोट्स चाहेंगे तो आपको इस नंबर पे ये सारी चीज़ें यहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगी। तो देखिए अब हम जरा डेवलपमेंट टॉपिक को देखते हैं और यानी कि विकास से संबंधित कौन सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हमें याद रखना है। अब चलिए जरा हम डेवलपमेंट के बारे में समझते हैं, जिसे हम विकास के नाम से जानते हैं, और इससे संबंधित हमें बहुत सारे पॉइंट यहाँ पे याद रखने हैं। जैसे कि अगर मैं डेवलपमेंट के बारे में देखूं, विकास के बारे में देखूं, तो हमारे जो शारीरिक विकास है, जो हमारा फिजिकल डेवलपमेंट है, ये इसके अंदर आ जाएगा। जो हमारा मानसिक विकास है वो इसके अंदर आ जाएगा। जो हमारा भावनात्मक यानी कि इमोशनल पक्ष है, ये सभी चीज़ें इसके अंदर आ जाएंगी। इसके अलावा हमारे भाषाई विकास हो गया, इसके अलावा हमारे संज्ञान यानी कि कोग्निशन से संबंधित जितना भी विकास होता है, ये सभी चीज़ें आपकी, इन सभी में जब हमारी परिपक्वता आ जाती है, जब हम इन सभी को लेके जब हम मैच्योर हो जाते हैं, और देखिए आप कहेंगे कि ये मैच्योरिटी तो हमारी टाइम के साथ बढ़ती जाएगी, जितना ज़्यादा हमारा समाजीकरण होगा, जितना ज़्यादा हम सोशलाइज होंगे, उतना ज़्यादा आप विकसित यहाँ पे होते जाते हो। तो देखिए सभी पक्षों को जोड़ के यहाँ पे विकास की बात की जाती है। तो देखिए अगर मैं आपसे कहूँ कि विकास जो है ये आपका गुणात्मक भी है और मात्रात्मक भी है तो ये गलत नहीं होगा। यानी कि कुछ ऐसे गुण हैं जैसे कि जो हमारे इमोशन हैं, जो हमारे संवेग भाव होते हैं, इनको हम यहाँ पे माप नहीं सकते, तो ये गुणात्मक हो गए, यानी कि आपकी क्वालिटी हो गई। इसके अलावा कुछ ऐसे गुण होते हैं जैसे कि आपका फिजिकल डेवलपमेंट, शारीरिक विकास जो होता है, ये आपका कैसा है, इसको हम माप सकते हैं, तो ये मात्रात्मक है, यानी कि क्वांटिटेटिव चेंज है। तो देखिए अभी मैंने आपके सामने ग्रोथ के बारे में, वृद्धि के बारे में बताया था, वो कैसा था, वो सिर्फ और सिर्फ मात्रात्मक था, जबकि विकास क्या है, गुणात्मक भी है और मात्रात्मक भी है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा अगर हम देखें तो देखिए अभी मैंने आपको ग्रोथ के बारे में बताया था, वो एक समय बाद रुक जाता है, जबकि जो डेवलपमेंट है वो आपका थ्रू लाइफ चलता रहता है। जितना ज़्यादा आप सामाजिक प्राणी बनेंगे, जितना ज़्यादा आप सोशलाइज होंगे, जितने ज़्यादा आप लोगों से मिलेंगे, उतना आप विकसित होते चले जाएंगे। इसके अलावा अब देखिए एक महत्वपूर्ण बिंदु आपको ये याद रखना है, जो आपका विकास होता है, जो आपका डेवलपमेंट होता है, वो आपका वृद्धि यानी कि ग्रोथ के बिना भी हो सकता है। यानी कि देखिए ग्रोथ जो है वो एक समय बाद रुक जाती है, जबकि जो डेवलपमेंट है वो आपका चलता रहेगा जितना ज़्यादा आप चीज़ें सीखना चाहेंगे। अभी देखिए मैंने आपके सामने यहाँ पे ग्रोथ और डेवलपमेंट को यहाँ पे मैंने एक तरीके से आपका इनके बीच में अंतर, इनके बीच में डिफरेंस यहाँ पे बताया। अब चलिए ज़रा देखते हैं कि जो वृद्धि होती है इसके कितने आयाम है, इससे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। इसके अलावा जो डेवलपमेंट के जो प्रिंसिपल होते हैं यानी कि विकास के जो सिद्धांत होते हैं वो आपका यहाँ पे ctet के सिलेबस में भी अगला पॉइंट दे रखा है, यानी कि दूसरा चैप्टर दे रखा है, तो उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो लेके आऊंगी जो सेकंड वीडियो होगी। अभी हम अच्छे से यहाँ पे ग्रोथ और डेवलपमेंट को समझते हैं, यानी कि वृद्धि और विकास को समझते हैं। अब चलिए ये जो डेवलपमेंट है इसके कुछ आयाम है, इसके कुछ टाइप्स हैं, इनको जरा डिस्कस करें। अब चलिए जरा हम ये देखते हैं कि जो डेवलपमेंट है, जो विकास होता है, वो कितने तरीके का होता है। तो देखिए यहाँ पे हमें अलग-अलग तरीके के विकास के बारे में बता रखा है। तो देखिए सबसे पहले तो हमारा एक पॉइंट यहाँ पे ये बन जाता है, जो हमारा ये विकास होता है वे कैसा होता है, ये बहुआयामी होता है, यानी कि मल्टी डायमेंशनल होता है। विकास एक तरीके का नहीं होता, ये कैसा होता है, बहुआयामी। हमारे पेपर में ये पूछा जाता है, तो आपको ये पॉइंट यहाँ पे ऐड करना है कि विकास कैसा होता है। विकास आपका बहुआयामी होता है, यानी कि आपका मल्टी डायमेंशनल होता है। ये पॉइंट आपको यहाँ पे क्लियर होना चाहिए। अब इसके अलावा अगर हम इसके डायमेंशंस की बात करें तो देखिए ये कितने तरीके का होता है, जरा ये भी देख लेते हैं। विकास जो होता है सबसे पहले फिजिकल डेवलपमेंट, यानी कि जो हमारे शरीर में जो हमारे शारीरिक विकास होता है उसको बोलते हैं।
इसके अलावा अगला है सोशल डेवलपमेंट, यानी कि हम कितने सामाजिक प्राणी हैं, हम समाज में हमारी क्या स्थिति है, क्या हमारा स्टेटस है, इसके बारे में। अगला है हमारा लैंग्वेज डेवलपमेंट, जिसे हम भाषाई विकास बोलते हैं, जो हमारे भाषा से संबंधित है, हमें कितनी भाषाएं आती हैं, हम उस भाषा का कितने बढ़िया तरीके से प्रयोग यानी कि कितने अच्छे तरीके से यूज़ कर पा रहे हैं। इसके अलावा अगला है कोग्निटिव, यानी कि जो हमारी संज्ञान से संबंधित है, जो हमारे संज्ञानात्मक विकास है, जो कि हमें जीन पियाजे ने भी दिया है, ये हम आगे की वीडियो में कवर करेंगे। इसके अलावा इमोशन, यानी कि जो हमारे भाव हैं, हम अपने इमोशन पे किस तरीके से कंट्रोल कर पा रहे हैं, वो हमारा इमोशनल डेवलपमेंट यानी कि भावनात्मक विकास है। इसके अलावा जो हमारे नैतिक विकास है यानी कि मोरल डेवलपमेंट, जिसकी थ्योरी हमें कोलबर्ग द्वारा दी गई है, ये भी हम कवर करने वाले हैं। तो देखिए ये सभी आपके विकास के प्रकार हैं या फिर आप कह लीजिए डायमेंशन है। तो हम कह सकते हैं विकास यानी कि डेवलपमेंट कैसा होता है, ये आपका बहुआयामी यानी कि इसके एक से ज़्यादा डायमेंशन है, इसे हम मल्टी डायमेंशनल बोलते हैं। इसके अलावा अगर हम स्किल्स की बात करें, जो हमारे कौशल होते हैं, जो हमारे विकसित होते हैं समय के साथ, वो कितने तरीके के होते हैं, तो वो दो तरीके के होते हैं। एक होता है आपका फाइन मोटर स्किल और एक होता है आपका ग्रॉस मोटर स्किल। देखिए ये जो फाइन मोटर स्किल है ये हमारी छोटी छोटी चीज़ों के लिए होता है। छोटे जब मसल्स में हमारी पकड़ बनती है, जैसे कि अगर मैं पेन पकड़ना सीख पा रही हूँ, अगर मैं सुई में धागा डालना सीख पा रही हूँ, तो आपके फाइन मोटर स्किल हो जाएंगे। इसके अलावा ग्रॉस मोटर स्किल जो हमारी बड़ी मांसपेशियों में हमारा पकड़ होता है, जैसे कि हम वॉक कर पा रहे हैं, वॉकिंग हो गया, हम यहाँ पे क्या कर पा रहे हैं, स्विमिंग कर पा रहे हैं, हम यहाँ पे जंपिंग कर पा रहे हैं, ये सारे आपके किसके अंदर आ जाएगा, ग्रॉस मोटर स्किल के अंदर आ जाएगा। I hope ये आपको समझ में आ गया होगा। अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया विकास क्या है, डेवलपमेंट क्या है आपका। इसके अलावा अगर हम देखें तो हमने यहाँ पे वृद्धि यानी कि ग्रोथ के टॉपिक को देखा। दोनों में अंतर क्या है, जो ग्रोथ होता है वो डेवलपमेंट के बिना नहीं हो सकता, जबकि जो डेवलपमेंट होता है वो ग्रोथ के बिना भी हो सकता है। ये पॉइंट आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। एक आपका मात्रात्मक होता है, ग्रोथ सिर्फ मात्रात्मक होता है, जबकि जो डेवलपमेंट है वो आपका गुणात्मक भी है और मात्रात्मक भी है। इसके अलावा हमने इसके आयाम देखे और साथ ही साथ इसके कौशल देखे, यानी कि हमारे अंदर कैसे कौशल होते हैं जो कि विकसित होते हैं समय के साथ, जो कि डेवलप होते हैं। इसके अलावा देखिए आपका इस टॉपिक के अंदर दो चीज़ें और रह गई हैं। एक आपके प्रिंसिपल्स रह गए, यानी कि जो सिद्धांत है वो रह गए, और साथ ही साथ स्टेजेस रह गए, और ये दोनों के दोनों ctet के सेकंड चैप्टर में कवर होते हैं, जो कि आपका सीडीपी का सिलेबस है। तो देखिए मैं जो दूसरी पार्ट लेके आऊँगी उसके अंदर मैं ये दोनों चीज़ें यहाँ पे कवर करूँगी। अब चलिए सीधा मैं आपके सामने कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे लेके आती हूँ जो अभी हमारी सीबीटी लेवल में यहाँ पे पूछे गए थे, ताकि आप इस टॉपिक को अच्छे तरीके से यहाँ पे समअप कर पाएँ। तो चलिए डायरेक्ट मैं आपके साथ अब क्वेश्चन डिस्कस करती हूँ।
चलिए मैं आपके सामने कुछ प्रश्न यहाँ पे लेके आई हूँ, इनको जरा डिस्कस करें। पहला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं, which of the following is an example of use of fine motor skill. जो हमारे यहाँ पे सूक्ष्म कौशल होते हैं इनके लिए इनमें से कौन सा जो उदाहरण है यहाँ पे ये उपयोगी होगा। तो देखिए अभी अभी मैंने आपके सामने डिस्कस किया कि फाइन मोटर स्किल कौन सी होती हैं, ऐसी मांसपेशियाँ जो कि आपकी कोई छोटी गतिविधियाँ करने में मदद करती हैं। जैसे कि अगर हम देखें जो रनिंग है ये इसका आंसर नहीं होगा, यानी कि दौड़ना। इसके अलावा वॉकिंग, चलना भी आपके जो बड़े मसल्स होते हैं उनकी पकड़ पे होता है, यानी कि ग्रॉस मोटर स्किल से होता है। इसके अलावा जंपिंग, कूदना भी इसका आंसर नहीं होगा। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वह आपका स्क्रबलिंग, यानी कि यहाँ पे हम घसट कर जब लिखना बच्चे को सिखाते हैं। जब बच्चा छोटा होता है और जब पहली बार पेंसिल पकड़ना सीखता है तो देखिए उसके जो सूक्ष्म कौशल होते हैं यानी कि जो फाइन मोटर स्किल होते हैं वो सही से डेवलप नहीं होते, इसलिए वो पेंसिल को सही से पकड़ नहीं पाता और धीरे-धीरे वो घसट घसट की चीज़ें लिखता है और टाइम के साथ वो लिखना सही से सीख पाता है। इस क्वेश्चन का तीसरा जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। अब चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन के अंदर ये पूछा गया है, ये सारे क्वेश्चन आपकी सीबीटी बेस्ड क्वेश्चन है और देखिए पर्टिकुलर जो थ्योरी वाली वीडियो होगी उनमें आपको नंबर ऑफ क्वेश्चन कम दिखेंगे, बट जो संडे को आप लोगों की जो क्लास होगी जिसके अंदर मैं 150 क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करूंगी, उसमें आपको सीडीपी के 30 क्वेश्चन, मैथ्स के 30 क्वेश्चन, इस तरीके से आपको पूरे 150 क्वेश्चन मिलेंगे, जिससे अच्छी खासी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। ये चीज़, ये सीरीज़ जो है वो दिसंबर तक आपकी चलने वाली है। देखिए दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे है, इस क्वेश्चन में बोल रखा है जो सोशल एक्सपेक्टेशन होता है यानी कि जो सामाजिक अपेक्षा होती है वो आपकी जो विकास के चरण होती है उसमें क्या आपका एक तरीके से मानी जाती है। तो देखिए यहाँ पे अगर हम ऑप्शन देखें तो देखिए यहाँ पे डेवलपमेंट यानी कि विकास तो हर किसी में लिखा हुआ है, पहले में लिखा हुआ है टास्क यानी कि कार्य है, नीड यानी कि आवश्यकताएं हैं, या फिर हैजार्ड्स हैं यानी कि बाधाएं हैं, या फिर एक तरीके से डोमेन यानी कि क्षेत्र है। अगर मैं आपसे कहूँ देखिए सोशल एक्सपेक्टेशन जो है वो कहीं ना कहीं आपकी बाधाएं तो बिल्कुल भी नहीं है, सोसाइटी के एक्सपेक्टेशन में आप खड़े रहोगे तब आपके अंदर अच्छा विकास देखने को मिलेगा। इसके अलावा क्षेत्र भी आप नहीं कह सकते। यहाँ पे देखिए सोशल, यहाँ पे सोशल डेवलपमेंट की बात नहीं की गई, यहाँ पे सोशल एक्सपेक्टेशन की बात की गई है, यानी कि जो सामाजिक अपेक्षाएं होती हैं वो एक तरीके से यहाँ पे एक आपका टास्क की तरह काम करती है, यानी कि आपके साथ आपसे ये एक्सपेक्टेशन किया जा रहा है कि आप ये कर लोगे। तो देखिए आपको ये कार्य सौंपा जा रहा है कि आप ये काम कर सकते हो। अगर मैं कहूँ कि आप क्लास में यहाँ पे फर्स्ट आ सकते हो, तो देखिए सोशल एक्सपेक्टेशन क्या है जो क्लास में टॉप करता है उससे कि वो बच्चा फर्स्ट आ सकता है, तो उसके लिए एक तरीके से कार्य है, उसके लिए एक तरीके से टास्क है। इस क्वेश्चन का पहला जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। अब चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
अगला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि मैंने कहा जो आपके प्रिंसिपल्स ऑफ डेवलपमेंट है ये मैं आपका नेक्स्ट पार्ट में लेके आऊँगी। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन कुछ ऐसे भी हैं, यहाँ पे पूछ रखा है कि डेवलपमेंट यानी कि जो विकास होता है वो क्या है। देखिए आपका मैंने अभी अभी समझाया था एक आयामी तो नहीं होता, ये बहुआयामी होता है, इस हिसाब से ये ऑप्शन आपका गलत। इसके अलावा लास्ट ऑप्शन में बोल रखा है जो वातावरणीय कारक हैं यानी कि जो एनवायरमेंटल फैक्टर है इसका कोई रोल नहीं होता, तो देखिए ये भी गलत है। हम जितना ज़्यादा एनवायरनमेंट के, वातावरण के संपर्क में आएंगे हम उतना ज़्यादा विकसित होते हैं। तो तीसरा और चौथा ऑप्शन तो यहाँ पे हो नहीं सकता। अगर हम पहले और दूसरे ऑप्शन में देखें तो देखिए दूसरा ऑप्शन में बोल रखा है ये आपका बॉटम से टॉप, नीचे से ऊपर जाता है, जबकि ऐसा नहीं है। जो आपका विकास है ये टॉप से बॉटम जाता है, तो देखिए ये ऑप्शन भी नहीं हो सकता। इस क्वेश्चन का पहला जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। ये आपका प्रिंसिपल ऑफ डेवलपमेंट यानी कि विकास के जो सिद्धांत है उससे संबंधित है। ये मैं नेक्स्ट पार्ट में कराऊंगी तो आपको अच्छे से ये क्लियर होगा। ये इसका पहला जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। अब चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पे पूछा गया है जो डेवलपमेंट होता है ये कहाँ से कहाँ जाता है। देखिए टो यानी कि पैर से सर की तरफ ये नहीं है, जैसे कि अभी मैंने कहा कि आपका ये आपका सर से पैर की तरफ जाता है, इस हिसाब से ये ऑप्शन यहाँ पे गलत हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे बोल रखा है कि आपके हाथों से ये केंद्र की तरफ जाता है, जबकि ये भी गलत है। ये भी आपका जो डेवलपमेंट है उसके प्रिंसिपल्स के अंदर आता है, जिसके अंदर हमें बताया गया है कि वो केंद्र से परिधि की तरफ जाता है। इस हिसाब से आपका जो चौथा ऑप्शन है ये भी यहाँ पे क्या है, ये भी यहाँ पे आपका गलत हो जाता है। तो तीसरा और चौथा ऑप्शन तो गलत है। इसके अलावा अगर हम देखें जो डेवलपमेंट होता है ये आपका कॉन्क्रीट से एब्स्ट्रैक्ट की तरफ जाता है, यानी कि मूर्त से अमूर्त चीज़ों की तरफ जाता है। जो चीज़ें आप देख पाते हो पहले उन चीज़ों के बारे में समझते हो, फिर अमूर्त चीज़ों के बारे में, एब्स्ट्रैक्ट चीज़ों के बारे में समझते हो। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो पहला जो ऑप्शन है ये भी यहाँ पे गलत हो जाता है। जो डेवलपमेंट होता है बच्चों में जनरल से स्पेसिफिक की तरफ होता है इस क्वेश्चन का। जो आपका दूसरा ऑप्शन है ये सही है, यानी कि सामान्य चीज़ों के बारे में बच्चा पहले सीखता है, फिर विशिष्ट यानी कि स्पेसिफिक चीज़ों के बारे में सीख रहा होता है। अब चलिए अगले और आखिरी क्वेश्चन की तरफ जरा चलते हैं। आपने देखा होगा कि इस साल जो हमारा सीबीटी बेस्ड क्वेश्चन पेपर आया था उसमें आपके असर्शन रीज़न के क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब देखिए अगर मैं सच बोलूँ तो असर्शन रीज़न ऐसा कुछ नहीं है कि आप बिल्कुल ही यहाँ पे इसे सॉल्व ना कर पाएँ, ईजी है, आप आसानी से इसे हल कर पाएंगे। देखिए अगर मैं असर्शन रीज़न की बात करूँ तो देखिए असर्शन यानी कि एक कथन दे रखा होगा और रीज़न यानी कि उसका तर्क आपको दे रखा होगा। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। हल्का सा मैं इसे जूम कर देती हूँ आप लोगों के लिए। देखिए असर्शन यहाँ पे बोल रखा है जो कोग्निटिव डेवलपमेंट होता है यानी कि जो संज्ञानात्मक विकास होता है ये आपका मिडलहुड, सॉरी ये मिडलहुड होगा, मिडलहुड तक जाता है, उसके बाद ये रुक जाता है। देखिए किसी भी तरीके का जो विकास है वो आपका जीवन पर्यंत यानी कि लाइफ लॉन्ग चलने वाला प्रोसेस होता है, तो डेवलपमेंट तो रुकता ही नहीं है। तो ये ये कथन आपका असर्शन यहाँ पे गलत है। इसके अलावा तर्क इसका दे रखा है क्योंकि ह्यूमन बीइंग जो है वो आपका नई चीज़ें सिर्फ मिडलहुड मिडलहुड चाइल्डहुड तक ही सीख पाते हैं, यानी कि मध्य बाल अवस्था तक ही बच्चे नई चीज़ों को सीख पाते हैं। ये भी गलत है। हम लोग जितना ज़्यादा हमारा सामाजिकरण होगा, जितना ज़्यादा हमारा सोशलाइजेशन होगा, जितना हम बाहर निकलेंगे, जितना हम लोगों से मिलेंगे, हम किसी भी एज में सीख सकते हैं। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का ये जो आपका कथन है, तर्क है, दोनों ही गलत है। तो यहाँ पे जो चौथा ऑप्शन है both A and R are false. A यहाँ पे असर्शन के लिए यानी कि कथन के लिए और आर यहाँ पे तर्क यानी कि रीज़न के लिए है। आप चाहें तो ये सारा कंटेंट आप यहाँ पे आपको नंबर दिख रहा होगा, आप इन नंबर पे व्हाट्सअप करके आप ये कंटेंट ले सकते हैं। I hope ये जो सीरीज़ मैंने आपके साथ शुरू की आपको ये पसंद आई होगी। आप लोग मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे भी जुड़ सकते हैं, आप लोगों को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर वो लिंक आप लोगों के ऊपर ना हो तो सिंपल आप क्या करिए, आप Pupil teacher सर्च मारिए टेलीग्राम पे, आपको मेरा चैनल वहाँ पे मिल जाएगा, आप वहाँ पे मेरे साथ ज्वाइन हो सकते हैं। क्लासेस की डिटेल, इसके रिगार्डिंग और भी चीज़ें जो हैं मैं आपके टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर करूँगी। इस वीडियो में इतना ही। I hope ये टॉपिक आपको समझ में आया होगा। अब मैं आपसे अगली वीडियो में मिलूंगी जो कि अगले सब्जेक्ट की होगी, और जब बाल विकास यानी कि सीडीपी का आपका नेक्स्ट क्लास होगा उसमें मैं आपके साथ सिद्धांत जो हैं, जो प्रिंसिपल है डेवलपमेंट के, वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.